Welcome back after the break. Navratra के नौ दिनों को और भी खास बनाने के लिए हम आपको बता रहे हैं बहुत सारी नई नई रेसिपीज़। सीमा जी हमारे साथ हैं और अब वो हमें बताने वाली हैं Singhare ke aate ka halwa। हलवे के लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है?
सबसे पहले तो हमको प्योर घी चाहिए इसके लिए, और फिर हमने ये मूंगफली का पाउडर ले लिया और ये हमारा Singhare का आटा।
जी। जी।
तो इसका जो प्रोपोर्शन रहेगा वन इज़ टू टू, जैसे आधी कटोरी हमने ये मूंगफली का पाउडर लिया तो एक कटोरी हमने Singhare का आटा लिया।
हम्म। वन टू टू। हम्म। जी।
और चीनी चाहिए इसके लिए, हाँ पिसी हुई चीनी ले रखी है।
पिसी हुई चीनी हमने ले रखी है।
और इसमें किशमिश हम डालेंगे आज पकने के बाद में, और इलायची पड़ेगी, और बाकी नट्स आपकी इच्छा के ऊपर है, आप कोई भी इसमें नट्स डाल सकते हैं, कोई भी डाल सकते हैं।
हम्म। नट्स कोई भी डाल सकते हैं, कोई भी ड्राई फ्रूट्स, कोई भी मेवा आप डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। पर सीमा जी आपने चूज़ की है किशमिश।
हाँ, किशमिश क्योंकि हलवे में ज़रा ज़्यादा अच्छी लगती है इसलिए वो हमने, लेकिन आप ऊपर से कुछ भी डाल सकते हैं सजाने के लिए, गार्निशिंग किसी भी चीज़ से कर सकते हैं।
बिल्कुल। गार्निशिंग किसी भी की जा सकती है। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
ठीक है, तो पहले तो हमने इसमें घी डाला। इसमें घी काफ़ी पड़ता है, लेकिन डरने की बात नहीं है, क्योंकि इन दिनों में क्योंकि आप बहुत ही हल्का खाना खा रहे हैं और ये जो आप हलवा खाएंगे ये आप ज़्यादा खा नहीं पाएंगे क्योंकि ये थोड़ा सा हैवी भी होता है, क्योंकि इसमें मूंगफली हम डाल रहे हैं नट्स, और हम ये डाल रहे हैं Singhare का आटा।
हम्म।
Singhare का आटा हल्का होता है, लेकिन मूंगफली काफ़ी हैवी होती है।
मूंगफली का पाउडर हैवी होता है।
जी,
तो सीमा जी ने बताया कि हालांकि घी में बन रहा है, मूंगफली का पाउडर भी हैवी होता है, पर आप लोगों को डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतना हैवी हलवा होता है, आप थोड़ा सा ही खा पाएंगे इसे। तो चलिए अब हम लोग पहले मूंगफली का पाउडर डाल रहे हैं।
तो इसमें हम नहीं, दोनों ही साथ डाल सकते हैं, लेकिन मैं जैसे आपको देख रहे हैं कि इसमें हम डाल रहे हैं ये,
ऑलमोस्ट आधी कटोरी हमने मूंगफली का पाउडर डाला है।
हाँ, इसका बस प्रोपोर्शन वन इस टू टू है, तो जितना भी आप बनाना चाहें उस हिसाब से।
हम्म। वन इस टू टू प्रपोर्शन का यहाँ पर मतलब है कि अगर आप एक कटोरी आटा ले रहे हैं तो उसमें आधा कटोरी आप मूंगफली का पाउडर लेंगे।
और फिर आप उसको चलाएंगे, उसको काफ़ी देर तक चलाना पड़ेगा जब तक कि इसमें से खुशबू ना आ जाए और उसका रंग गोल्डन कलर का ना हो जाए।
इसमें भी हमें ध्यान रखना पड़ता है कि लगातार चलाते रहें।
लगातार चल, चलाते रहें क्योंकि नहीं तो फिर नीचे से ये जल जाएगा, और सब तरफ से सिकना चाहिए।
अच्छा, ये आपका आटा जो है,
हाँ हाँ, आटा और ये मूंगफली, क्योंकि हमने कच्ची मूंगफली का पाउडर लिया है,
अच्छा मूंगफली हमने भुनी हुई नहीं ली है।
नहीं भुनी नहीं लिए, उसको हमने कच्ची बहुत बारीक पीस ली, उसका छिलका उतार के उसको बारीक पाउडर कर लिया है, और इन दोनों को मिला के ये हम बना रहे हैं। तो इसमें इसकी सौंधी सौंधी खुश खुशबू आनी चाहिए मूंगफली की और इसकी।
और मुझे लगता है सीमा जी, वैसे नॉर्मली तो हम बहुत सारी कुजीन, बहुत सारे जो रेसिपीज़ है उसे ट्राई करते हैं, पर फास्ट में भी हमारे पास ऑप्शंस कम नहीं होते हैं।
इसमें तो बहुत ऑप्शंस हैं इसमें तो, क्योंकि जो भी लिमिटेड चीज़ें हैं उसमें थोड़ा सा इमेजिनेशन लगाएं तो कई चीज़ें आप बना सकते हैं।
हम्म।
यानी कि वेजिटेरियन खाना या सात्विक खाना, अगर आप इसे भी ऑप्ट करते हैं तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, नई नई चीज़ें हैं जो आप बना सकते हैं, खा सकते हैं और ख़ुद हेल्दी रह सकते हैं।
तो इसमें जैसे हमने नट्स डाले हैं तो नट्स तो आपको बहुत एनर्जी देते हैं, तो ये इसीलिए मूंगफली का जो माना गया है कि इससे हमको काफ़ी एनर्जी मिलेगी और मूंगफली में अपना तेल भी होता है, तो इसलिए ये आप, ये हलवा आप थोड़ा ही खाएंगे तो आपको लगेगा कि आपका पेट भर गया।
हम्म। हम्म। बहुत फुलफिलिंग होता है ये halwa,
बहुत बहुत फीलिंग होता है, क्योंकि इससे पहले आपने कढ़ी और चावल खाया है, तो सामा चावल के साथ कढ़ी खाइए तो कढ़ी तो इतनी हैवी नहीं है, स्पेशली आप उसको यदि चीले वाली कढ़ी बनाएंगे।
तो ये हमारा
ये अब हम वेट कर रहे हैं, इसको चलाते जा रहे हैं और हम देख रहे हैं कि कब ये गोल्डन कलर का हो और इसमें से खुशबू आने लग जाए।
मेरे ख्याल से भुन गया। इसमें से जो आपने कहा था वो सौंधी सौंधी खुशबू भी आने लगी है।
हाँ, पर इसका रंग भी थोड़ा सा चेंज हो जाना चाहिए, गोल्डन कलर का हो जाना चाहिए, नहीं तो फिर खाने में अच्छा नहीं लगेगा।
यानी अभी हमें थोड़ा सा इसे भूनना और बाकी है।
थोड़ा और आपको सब्र करना पड़ेगा।
<laughs>
और इसमें हमने मूंग मूंगफली का पाउडर डाला जिससे कि इसमें टेस्ट अच्छा रहे। यदि हम
हाँ, नहीं तो Singhare ka halwa भी हम लोग देखते हैं कि लोग बनाते हैं।
Singhare ka halwa जो बनाते हैं ना, उसमें इतना टेस्ट नहीं होगा।
हम्म।
यदि मूंगफली डालेंगे तो उसमें उसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा, क्योंकि
यानी टेस्ट ऐड ऑन करना हो पाउडर ऐड किया जा
तो मूंगफली का पाउडर बना के, और क्योंकि काफ़ी मात्रा में हमने डाला है, काफ़ी मात्रा में डाला है, तो उसका स्वाद काफ़ी अच्छा रहेगा।
हम्म। सीमा जी, ब्रेक में हम एक और बात का जिक्र कर रहे थे कि जब Navratri होता है और हम सही खान पान रखते हैं, व्रत रखते हैं, तो बहुत सारे चक्र होते हैं जो हमारी बॉडी में जो जागृत हो जाते हैं।
हाँ, तो ये तो आपका फर्स्ट डे से लेके नाइन्थ डे तक हमारी बॉडी में जो चक्र हैं, नाइन चक्रास हैं, मतलब जिनको हम नर्व सेंटर्स कह सकते हैं, वो हमारी बॉडी को चलाते हैं।
जी।
जो सूक्ष्म बॉडी है ना, उसमें हमारे जो नर्वस सेंटर के जो नर्व सेंटर्स हैं, उनको हम चक्र कहते हैं।
और आज क्योंकि चौथा दिन है तो आज के दिन अगर आप सही तरीके से व्रत करते हैं, उपासना करते हैं और सही भोजन खाते हैं तो उससे आपका अनाहत चक्र जो होता है, हृदय चक्र जिसे हम कहते हैं, वो जागृत हो जाता है।
और ये हृदय चक्र के बारे में आपको बताएं कि ये आपके हृदय की देखभाल करता है और आपके लंग्स की देखभाल करता है। तो ये इस दिन देवी का उपासना करने से आपका हृदय, जो भी लोग बहुत डरते रहते हैं या जिनको कोई हाँ हृदय संबंधी रोग, या जो लोग जिनकी आदत है डरने की, या जिनको असुरक्षित की भावना रहती है मन में, वो भी हृदय चक्र की खराबी से होती है।
कोई रोग रहते हैं, हम्म।
तो ये यदि इस देवी, इस दिन कुष्मांडा देवी की उपासना करने से ये चक्र हमारा मजबूत रहता है।
तो मुझे लगता है उपासना और सही खान पान नौ दिनों में अगर इसे सही तरीके से फॉलो किया जाए तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम प्राप्त कर सकते हैं।
और एक और चीज़ है जो हम सबको मिलता है वो है अच्छा खाना। हमारा जो हलवा है मुझे लग रहा है कि कुछ बन के तैयार हो गया है, रंग इसका बदलने लगा है।
रंग इसका बदलने लगा है। अब जैसे आप सूजी का या आटे का हलवा बनाते हैं उसी तरह से उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और साथ में उसे चीनी डालेंगे।
जी।
अब आप देख रहे हैं कि ये भुन गया है और काफ़ी इसमें घी ऊपर आ गया है, बबल आ रहे हैं इसमें।
और मैं मुझे इतना पेशेंस लूज़ हो रहा है कि मैंने चीनी भी पहले से उठा के रख ली है।
नहीं, बहुत अच्छा है क्योंकि हम फटाफट इसमें डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे, थोड़ा सा उछलेगा ये। ये भी अपने स्वाद के हिसाब से डालेंगे। और आपने देखा कि मैं हर बार पिसी भी चीनी डालती हूँ क्योंकि इसे एकदम जल्दी से बन जाता है खाना,
जी। घुलने में वक्त नहीं लगता है।
नहीं लगता है। तो देख रहे हैं कि चीनी डालने से भी उसका काफ़ी रंग बदल गया है। और अब हम इसको जब तक चलाते रहेंगे
कहीं ना कहीं वही रंग आ गया है जो हम साधारण आटे का आता है, वही रंग आ गया है हमारा।
हलवे का होता है, बिल्कुल बिल्कुल वही रंग है, वही रंग है, लेकिन इसका स्वाद बिल्कुल ही फ़र्क है। और इसको हम हल्की आंच पे पका रहे हैं जिससे उसका जो घी है वो सब बाहर आ जाए। देखिए खुशबू तो इसकी आ ही रही है
तो ये हमारा हलवा भी पक के तैयार हो गया है।
बिल्कुल। और उसमें पानी बिल्कुल अंदाज से पड़ेगा और चीनी भी आप अंदाज से डालें।
जी। पानी ज़्यादा हो जाएगी तो शायद इसमें गांठें पड़ सकती हैं।
नहीं, उसको चलाते रहेंगे तो गांठें तो नहीं पड़ेगी, लेकिन टाइम काफ़ी लगेगा उसमें। तो ये शैलजा आप देखिए कि इसमें इसका घी सब बाहर आ गया है, इसका मतलब ये बिल्कुल पक गया है।
बिल्कुल, यानी ये बिल्कुल पक गया है।
अब हम इसको निकाल लेते हैं। आप मुझे ज़रा ये इलायची दें, थोड़ी सी इलायची तो हम इसी टाइम डाल के उसको चला देंगे, गैस बंद कर देते हैं। तो इसको हमने निकाल लिया और इसमें आप कोई भी नट्स डाल सकते हैं। इसमें अब इसमें हमने किशमिश डाल दी है और जो इलायची हमने बचा के रखी थी वो भी ऊपर से, हाँ वो इलायची पाउडर भी डाल दीजिए डेकोरेट करने के लिए।
वो इलायची पाउडर भी
यदि आपके पास बादाम है या काजू है या वॉलनट्स हैं, कुछ भी हैं, जो भी आपके पास हैं, मतलब घर में जो भी पड़े हैं, आप उनके ऊपर सजा के डाल सकते हैं।
या जो भी आप पसंद करते हो।
और आप चाहें तो चांदी का वर्क भी लगा सकते हैं।
पर मुझे लगता है कि ये गार्निशिंग इतनी सी जितनी भी आपने की है उसी में बहुत टेम्पटिंग, बहुत रिलिशिंग लग रहा है ये।
तो ये आपके Singhare के आटे का और मूंगफली के पाउडर का हलवा तैयार है। अब शैलजा इसको खा के देखें।
बिल्कुल, तो मेरे ख्याल से आज दोनों ही रेसिपी ऐसी बनी है जो बहुत टेम्पटिंग, बहुत रिलिशिंग थी। कढ़ी भी मेरी फेवरेट है, हलवा भी मेरा फेवरेट है। मैं इसे चखती हूँ और आप सभी को बताती हूँ कैसा बना है ये।
बहुत गर्म है पर बहुत स्वादिष्ट लग रहा है, बहुत बहुत यमी बना है, बहुत ही अच्छा टेस्ट कर रहा है और मुझे लगता है कि आप सबको भी ये ज़रूर ट्राई करना चाहिए। आपके नवरात्रों में, आपके व्रतों में ये बहुत ही अच्छी रेसिपी हो सकती है। तो सीमा जी, आज फिर आपने हमें दो नई रेसिपीज़ बनानी सिखाई। आपने कढ़ी बताई हमें, हलवा बताया, दोनों ही यूनिक थे, बहुत ही स्वादिष्ट थे, बहुत ही अच्छे थे। उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you so much for calling me.
तो आप लोग भी इन रेसिपीज़ को अपने घर में ट्राई कर सकते हैं, अपने नवरात्रों को और भी इंटरेस्टिंग बना सकते हैं और साथ ही सही तरीके का खान-पान करके, सही तरीके से उपासना करके अपने तमाम चक्रों को भी जागृत कर सकते हैं। कल फिर लेकर आएंगे कुछ नया आप सभी के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।